Welcome back student, मैं राहुल जैन। आज अपन चर्चा करेंगे उच्च माध्यमिक परीक्षा मॉडल प्रश्न 2021 के बारे में, जो कि अपना रहेगा आज का फिजिक्स को लेकर। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए कुछ चेंज किए हैं। ध्यान रखना, मार्क्स के साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं की है, जो मार्क्स थे वो उसी को रखा गया है, जो कि पहले भी कितना था 56 को, तो 56 वही रहेंगे जो पिछली बार भी यही था। इसका मतलब ये रहेगा कि जो 30 नंबर रहेंगे वो आपके प्रैक्टिकल और 40 जो नंबर रहेंगे 14 वो इंटरनल मार्क्स रहेंगे, राइट। और समय में कोई छेड़छाड़ नहीं किया है, समय वो का वही है, तो इसमें लेकर यहाँ पे भी कोई छेड़छाड़ नहीं किया है। साथ ही इस modelpaper में क्या बताया गया है कि जितने भी आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं ना, वो सारे के सारे आपको उत्तर पुस्तिका में ही देना है, जो कि उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अपन को क्या करवाता है, प्रोवाइड करवाता है। साथ ही इसमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है, अगर किसी प्रकार की मान लो कि आपको त्रुटि लगती है क्वेश्चन में, तो आपको क्या करना है कि जो हिंदी वाला जो पार्ट रहेगा उसी को रेफर देना है। हिंदी में जो लिखी हुई बात है वही सही माननी है, इंग्लिश वाले को सही नहीं माननी है। और हाँ, इसमें इस बार जो modelpaper में है उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों को भी शामिल किया गया है, इसलिए ध्यान रखना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का आंसर आपको क्या करना है, एक टेबल बनाकर क्या करना है, जनरेट करना है। जो टेबल बनाकर इस प्रकार से आपको क्या करना है, एक टेबल बनानी है जिसमें आपको ऑप्शन इधर एक नंबर डाल दिया तो इधर आपको ऑप्शन लिखना है, इधर दो नंबर, इधर ये लिखना है, इस प्रकार से आपको इसका आंसर देना है। ये टोटल दस क्वेश्चन होंगे, कैसे कैसे आएंगे वो मैं अभी आगे बताता हूँ। साथ ही इसमें ध्यान रखना, इस बार सेक्शन अलग अलग सेक्शन आएंगे, A B C D E, ठीक है, चारों सेक्शन जो पांचों सेक्शन है उसमें अलग अलग क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ए सेक्शन का क्या करना होगा, ए सेक्शन में कैसे क्वेश्चन आएंगे वो आप देखिए, मैं आपको उसको बताता हूँ किस प्रकार से आपको करना है। ए सेक्शन में आपके पास पहला जो क्वेश्चन आएगा उसमें दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। कितने आएंगे, एक से लेकर दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे और सभी एक एक नंबर के होंगे, मतलब दस नंबर के होंगे। दो से जो ग्यारह है वो भी आपके एक एक नंबर के होंगे, लेकिन नौ दस ग्यारह लास्ट के जो तीन है, नौ दस और ग्यारह, इन तीन में आपको क्या देखने को मिलेगा, फिल इन ब्लैंक वाला देखना पड़ेगा, खाली स्थान आएंगे उसको भरना होगा। ध्यान रखना प्यारे बच्चों, जो भी आपको आंसर लिखना है कॉपी में राइट करना है, इस पेपर में कभी भी राइट नहीं करना है, तो आपको उत्तर पुस्तिका में ही आंसर को लिखना है, राइट। तो साथ ही ध्यान रखना, इस बार जो कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए सेक्शन सी, डी और ई, इसमें आपको हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिलेगा, मतलब हथवा वाला जो आता है ना और एक्स्ट्रा जिसको बोलते हैं, वो हर क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा। केवल बी सेक्शन में देखने को नहीं मिलेगा, बी सेक्शन आपका दो दो नंबर करेगा जो कि चार क्वेश्चन होगा। अब कैसे कैसे आएंगे वो आगे देखिए। सबसे पहले सेक्शन ए, इसमें आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके पास मैंने कहा टेन आएगा। ध्यान रखना, माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में एक यहाँ पर कुछ गड़बड़ हुई है, वो क्या है कि ऐसे क्वेश्चन यहाँ पर शामिल कर लिया गया है जो कि सिलेबस से हटाया गया था। आपको पता है, जब अभी थोड़ी देर पहले सिलेबस माध्यमिक उच्च माध्यमिक ने ये जब सिलेबस हटाया था, उसमें ये कार्बन प्रतिरोध वाला क्वेश्चन नहीं था, उसमें ये टॉपिक हटाया था और इसके modelpaper जो जारी किया उसमें ये क्वेश्चन डाला गया है। तो थोड़ा सा ये लेकर इससे कंफ्यूजन चल रहा है, तो जल्दी इसमें उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड निर्णय लेगा कि ऐसा क्यों हुआ। तो आप इसकी अवरी घबराए नहीं कि ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये टोटल कितने क्वेश्चन होंगे आपके पास? ऑब्जेक्टिव टेन क्वेश्चन होंगे जो पहले क्वेश्चन के पार्ट होंगे, राइट। ये दस नंबर के होंगे। फिर मैंने कहा था दो से लेकर आपके आठ पाँच आठ जो क्वेश्चन है, ठीक है, दो से लेके जो आठ क्वेश्चन है, ठीक है, जैसे ये चार पाँच, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ये सारे आपके कितने नंबर के रहेंगे, एक एक नंबर के यहाँ पर रहेंगे। और मैंने तीन स्पेशल क्वेश्चन जो इस बार इंक्लूड किया है वो क्या है, इस बार वो जो ये नाइन टेन और इलेवन ये आपको ये खाली स्थान वाले भरने होंगे। ध्यान रखना बच्चों, ये आंसर आपको इसमें नहीं भरना है, इसका आंसर आपको उत्तर पुस्तिका में लिखना है, कंप्लीट लाइन लिख के लिखना है। इसकी भी आपको डिटेल से मैं और समझा दूंगा। ये पूरा लाइन लिख के आपको उसका आंसर देखकर आना है, राइट। ये चीज़ आगे देखिए क्या कह रहा है, सेक्शन बी क्या है। मैंने सेक्शन बी में चार क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। सेक्शन बी में कितने क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं, चार क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं, जिसमें आपके पास क्वेश्चन नंबर बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह रहेगा, राइट। तो इसमें ये क्वेश्चन कितने नंबर के रहेंगे, ये दो दो मार्क्स के रहेंगे। टोटल कितने क्वेश्चन होंगे, चार, तो ये हो गए आठ मार्क्स के होंगे। इसमें कोई आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ठीक है। इसमें भी आपको एक चीज़ रखना, देखने पर यहाँ पर एक न्यूमेरिकल देखने को मिल रहा है, तो यहाँ न्यूमेरिकल पार्ट भी रखा गया है, तो न्यूमेरिकल पे भी है यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ पर। आगे चलते हैं सेक्शन सी। सेक्शन सी में आप गौर से देखिए, हर क्वेश्चन में आपको एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है वो एक्स्ट्रा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और दूसरी बड़ी बात इसमें ध्यान रखने वाली बात क्या है कि आप जब इस पर गौर करोगे ना, तो इसमें क्या है कि क्वेश्चन इस प्रकार से प्रोवाइड किया करवाए गए हैं कि, कि दोनों जो क्वेश्चन है, जैसे इसमें आप देखिए कि जिस चैप्टर से क्वेश्चन ऊपर दे रखा है एक्स्ट्रा में, वही क्वेश्चन उसी चैप्टर से आ रहा है, मतलब ये विभवमापी का है तो अगला भी विभवमापी का है। तो ये गौर करने वाली बात है कि इसमें उसी चैप्टर से क्वेश्चन आ रहा है, ये भी आप ध्यान रखना। जैसे इसमें एक चीज़ देखिए कि जैसे ये दोनों ये व्यतिकरण वाले से है, इंटरफेयर वाले से, तो इंटरफेरेंस में ये दूसरा क्वेश्चन दिया है, तो ये कंपैरिजन दिया है, मतलब एक दूसरे से रिलेटेड दिया है। इसके ऊपर भी आपको थोड़ा सा ध्यान से, ध्यान modelpaper को ध्यान में रखते हुए क्या करना होगा, स्टडी करना होगा। और एक चीज़ और ध्यान रखना, इसमें छोटे छोटे पार्ट बनाएंगे बहुत ज़्यादा इस बार। जैसे मान लीजिए कि जिस प्रकार से पहले केमिस्ट्री के पेपर में हुआ करता था, फिजिक्स में थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन भी देखने को मिलते थे, इस बार बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया है कि इस चीज़ों में आपको क्या देखने को मिलेगा, ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे, पहला पार्ट कीजिए, फिर दूसरा कीजिए, फिर तीसरा कीजिए, तो इस प्रकार से वो पार्ट को डिवाइडेशन किया गया है। तो इस प्रकार से ये काफ़ी इसमें पार्ट्स होंगे, उस पार्ट्स के हिसाब से मार्क्स कितने नंबर के हैं, तीन नंबर के हैं। तो छोटे छोटे पार्ट है और उनके प्रत्येक का क्या है, अलग अलग नंबर है। एक चीज़ और नोट कर लेना, आप इसका ए कर रहे हो तो इसका जो बी है, जैसे इसका आपने ए कर लिया तो इसका बी आपको छोड़ना नहीं है, इसका करना ही पड़ेगा, नहीं तो मार्क्स कटा जाएगा, तो अगला बी नहीं कर लेना है। कहीं आप कहीं सोचो कि मैं इसका ए कर लूँ और अगले वाले का बी कर लूँ, तो ये नहीं चलेगा। जिस क्वेश्चन को आपने सेलेक्ट किया है ना, वो क्वेश्चन आपको करना ही होगा, राइट। जैसे आपने ये वाला क्वेश्चन ये सिलेक्ट किया तो ये पूरा करना है आपको, राइट है। इसमें ऐसा नहीं कि आपने ये कर लिया फिर इसका ये कर लिया, ऐसा नहीं करना है, राइट। थोड़ा ध्यान रखना है इसका। आगे चलते हैं। ऐसा ही आप देखिए इस क्वेश्चन में भी नोट करना, ये हाइजेनबर्ग से आया है तो ये अगला क्वेश्चन भी हाइजेनबर्ग को लेकर है, मतलब उसी चैप्टर से रिलेटेड है। इस बार ये उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने ये विशेष नजर रखी है इस क्वेश्चनों पर, सेम चैप्टर से ही बिलोंग हो रहा है, तो उसी प्रकार से आप बड़े क्वेश्चन जो आते हैं ना उसका ध्यान रखना है कि उसी चैप्टर से रिलेटेड होगा। इसी प्रकार से सेक्शन अपन डी की बात करें तो सेक्शन डी में भी आपको चार नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और यहाँ पर भी आपको एक चीज़ का फिर ध्यान रखना, यहाँ पर भी आप वही चीज़ देखने को मिलेगी क्या एक्स्ट्रा वाला, यहाँ पर भी आपको हर क्वेश्चन में देखने को मिलेगा कि आपको ऑप्शन होगा कि ये आता है तो ठीक है, नहीं तो ये भी कर सकते हैं। फिर ध्यान रखना काफ़ी पार्ट डिवाइड है, वन टू ये सब मिलाकर वन, तो जैसे जैसे पार्ट डिवाइड है वैसे वैसे आपको क्या करना है, इसके आंसर को शो करना है, राइट है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान रखना। आगे चलते हैं, सेक्शन डी के अंदर आपको बीस, इक्कीस और दो क्वेश्चन मिलेंगे। और इसी प्रकार सेक्शन ई पर चर्चा करें तो सेक्शन ई को भी आपको एक अच्छा बनाया गया है, उसमें क्या अच्छा बनाया गया है वो देखने की कोशिश करना। इसमें क्या है कि आपके पास तीन ऑप्शन दिए हैं, एक्स्ट्रा में दो है, मतलब आपको ये क्वेश्चन आता है तो ये ठीक है, ये नहीं आता तो ये कीजिए, और ये भी नहीं आता तो ये कीजिए। मतलब आपके पास एक क्वेश्चन नहीं आता तो अलग अलग ऑप्शन दिया है। लेकिन ध्यान रखना बच्चों, ऐसा नहीं कि आपने इसका ए कर लिया, इसका बी कर लिया, अगले वाले का सी कर लिया, ये गलत तरीका है, ये नहीं करना है। आपको एक क्वेश्चन जो सिलेक्ट कर लिया ना ये, तो ये पूरा ही कंप्लीट करना है और अलग अलग जगह नहीं करना है, मार्क्स सही डाल के आना है। और हाँ, जो बच्चे गलती करते हैं कि मैं दोबारा क्वेश्चन को कर दूं, जैसे आगे ये कर दिया, आगे तो मान लीजिए उसने क्या कर दिया, एक क्वेश्चन आगे कर दिया और एक पीछे कर दिया, ये गलती मत करना। एक क्वेश्चन को दो बार रिपीट मत करना, उसके मार्क्स क्वेश्चन नंबर सही डालना, रिपीट करने पर आपके मार्क्स कट सकते हैं। तो इस बात का भी आप ध्यान रखना, जो क्वेश्चन दिया है उसी को ही आप करने की कोशिश करना। तो इस प्रकार से टोटल क्वेश्चन आपके पास तेईस होंगे, इसमें भी आपको देखो ऑप्शन मिल रहे हैं। तो इस प्रकार से जो कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए modelpaper को जो डिजाइन किया गया है उसी के अनुसार आप अपनी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की क्या करें, अच्छे से तैयारी करें। ध्यान रखना अकॉर्डिंग टू पैटर्न पढ़ोगे ना तो ही अच्छे मार्क्स कवर कर पाओगे। हाँ, ज़्यादा कुछ चेंजेबल नहीं है, पेपर का सिस्टम वो का वही है, लेकिन थोड़ा सा मार्क्स लाने के लिए आपको इसको इजी पैटर्न में किया गया है। न्यू टाइप जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों को यहाँ पर ऐड किया गया है, वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। और हाँ, जैसे एक से लेकर टेन तक के जो क्वेश्चन है, एक से लेकर टेन तक के क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव, उसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी जहाँ तक है, ठीक है। तो वो सारे आपको कंपलसरी है करना। बाकी आपको ये बाकी क्वेश्चन है वो ऑप्शन पे है, मतलब आपको जो आता है वो करोगे करोगे, नहीं आता है वो आप कोशिश करोगे, तो ये है। तो इस प्रकार से ये सारे क्वेश्चन करने की कोशिश करना और तैयारी जो है वो modelpaper के अनुसार ही करना। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।